आइए हम जोड़ने के कुछ और प्रश्न हल करते हैं। मान लो मुझे नौ हज़ार तीन सौ सड़सठ जमा दो हज़ार चार सौ उनसठ हल करना है। यह हमें बिल्कुल वैसे ही करना है जैसा हम पिछले कुछ वीडियो में कर चुके हैं। हम इकाई के स्थान से शुरू करते हैं, आप इसे इकाई का कॉलम भी मान सकते हैं। इस तरह आप सात इकाइयों और नौ इकाइयों को जोड़ने वाले हैं। सात जमा नौ, जैसा कि आप जानते हैं कि सोलह होते हैं। हम छह को इकाई के स्थान पर रखते हैं और एक हासिल ले जाते हैं। ये एक भी उसी तरह है जैसा उस तरफ़ वो एक है। यह किसी जादू या रहस्य की तरह लगता है। हमने ये इसलिए किया है क्योंकि यह दहाई का स्थान है। जब आप 16 लिखते हैं तो इसका मतलब है आपके पास छह इकाइयाँ और एक दहाई है। यदि आप इन्हें पैसों के रूप में देखें तो यहाँ सोलह रुपए गिनने का तरीका क्या होगा, जहाँ आपके पास पाँच रुपए का कोई नोट न हो, आपके पास केवल एक रुपए, दस रुपए और सौ रुपए के नोट हैं। ऐसे में हम सोलह को एक दस रुपए के नोट बिल्कुल इसी तरह और छह एक रुपए के नोटों से दिखाएँगे। इस तरह ये दो एक रुपए के नोट, फिर दो एक रुपए के नोट और फिर दो और एक रुपए के नोट। मैं इस तरीके से चित्र क्यों बना रहा हूँ या नोटों की समानता क्यों दिखा रहा हूँ? इसलिए कि आपको यह बताया जा सके कि इन स्थानों का मतलब क्या है। जब मैं कहता हूँ, जब मैं आपसे कह रहा हूँ, ठीक यहाँ पर दहाई का स्थान है, तो वास्तव में आपको यह बता रहा हूँ कि मेरे पास दस रुपए के कितने नोट हैं। अगर मेरे पास सिर्फ़ एक, दस, सौ या हज़ार के नोट हैं और तब भी गुजारा करना हो, तो मेरे पास सोलह रुपए हैं जिसमें कोई पाँच रुपए का नोट नहीं है। यहाँ पर ये इकाइयाँ हैं। मेरे पास एक दस रुपए का नोट और छह एक रुपए के नोट हैं, जो कुल सोलह होते हैं। और जब मेरे पास सात जमा नौ बराबर सोलह है, तो मेरा कहना है कि मेरे पास छह एक रुपए के नोट और एक दस रुपए का नोट है। और मैं इस दस रुपए के नोट को दहाई के स्थान पर जो भी संख्या है उसमें जोड़ता हूँ। दहाई का स्थान वास्तव में आपको यह बताता है कि वहाँ पर कितनी दहाइयाँ हैं। मैं इसे अंकों में भी लिख सकता हूँ और शब्दों में भी लिख सकता हूँ। मेरे पास सड़सठ है। सड़सठ का मतलब छह दस रुपए के नोट जमा सात एक रुपए के नोट। इस तरह ये छह दहाई, ये पाँच दहाई, इसलिए मैं दहाई के स्थान पर मौजूद हर संख्या को जोड़ता हूँ। तो एक जमा छह जमा पाँच, इसे मैं दूसरे रंग में लिखता हूँ। एक जमा छह जमा पाँच, एक जमा छह बराबर सात, सात जमा पाँच बराबर बारह। तो मैं दो को दहाई के स्थान पर लिखता हूँ क्योंकि यह दस रुपए के बारह नोट हुए और हम दहाई के स्थान पर हैं। तो मैं दो को दहाई के स्थान पर लिखता हूँ और एक हासिल सैकड़ा के स्थान पर ले जाता हूँ। यानी मेरे पास दस रुपए के बारह नोट हैं तो मेरे पास एक सौ बीस रुपए हुए।
इसका मतलब एक सौ रुपए का नोट और दो दस रुपए के नोट हैं। अब मैं रुपयों के बारे में बात नहीं करूँगा। मुझे लगता है कि आप समझ पा रहे हैं कि यह कैसे होता है। आप दाईं ओर से शुरू करते हुए दो संख्याओं को जोड़ते हैं। चूँकि यह उत्तर दो अंकों में है, आप बाईं तरफ़ के अंक को अगले कॉलम में ले जाते हैं। आइए इसे हम यहाँ भी करते हैं। एक जमा तीन बराबर चार, इसे मैं यहाँ दूसरे रंग में लिखता हूँ। एक जमा तीन जमा चार, एक जमा तीन जमा चार, एक जमा तीन बराबर चार जमा चार बराबर आठ। इस तरह एक जमा तीन जमा चार बराबर आठ, कुछ हासिल नहीं ले जाना है, यह एक अंक की संख्या है। और अंत में मेरे पास नौ जमा दो है, यह ग्यारह के बराबर है, इसलिए मैं एक यहाँ नीचे लिखता हूँ। मैं इस एक को यहाँ लिखता हूँ और इसके बाद कुछ बचता है तो मैं दहाई को या दूसरे एक को हासिल ले जाता हूँ, परंतु यहाँ जोड़ने के लिए कोई अंक नहीं है, इसलिए मैं इसे बस इस तरह लिख देता हूँ। इस तरह नौ हज़ार तीन सौ सड़सठ जमा दो हज़ार चार सौ उनसठ बराबर है ग्यारह हज़ार आठ सौ छब्बीस। मैं इसमें कॉमा लगाता हूँ ताकि मुझे पढ़ने में आसानी हो। आइए अब हम लाखों की संख्या वाले प्रश्न हल करते हैं। बस आपको दिखाने के लिए कि अब आप कोई भी कैसा भी प्रश्न हल कर सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास संख्या है तेईस लाख उनचास हजार और पंद्रह। इसमें एक ज़ीरो भी है तो हमारे पास सैकड़े के स्थान पर कुछ नहीं है। और मैं इसमें जोड़ना चाहता हूँ, मैं इसका रंग बदल देता हूँ। मैं इसमें सत्तर लाख सत्तर लाख पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे जोड़ना चाहता हूँ। ये दिखने में मुश्किल लगती है, मगर स्थानीय मानों पर ध्यान देंगे तो आसान लगेगी। तो हम शुरू करते हैं, पाँच जमा नौ से शुरू करते हैं। पाँच जमा नौ यह चौदह के बराबर है। यहाँ नीचे चार लिखते हैं, एक हासिल ले जाते हैं। अब दहाई के स्थान पर जाते हैं। एक जमा एक बराबर दो, दो जमा नौ, इसका रंग बदलते हैं। एक जमा एक बराबर दो, दो जमा नौ बराबर ग्यारह, एक हासिल ले जाते हैं। अब हम सैकड़े के स्थान पर हैं। एक जमा शून्य बराबर है एक, जमा नौ बराबर दस, इसलिए हम दस का शून्य लिखते हैं और एक हासिल ले जाते हैं। मैं दोबारा रंग बदलता हूँ। एक जमा नौ बराबर दस, दस जमा पाँच बराबर पंद्रह। अब हम दस हजार के स्थान पर हैं। एक जमा चार बराबर पाँच और पाँच जमा एक बराबर छः, और यहाँ कुछ हासिल नहीं ले जाना है। अब हम लाख के स्थान पर हैं। हमें तीन लाख में शून्य लाख जोड़ना है। यहाँ भी हासिल कुछ नहीं ले जाना है।
अब अंत में हम दस लाख के स्थान पर हैं। बीस लाख जमा सत्तर लाख बराबर नब्बे लाख, बिल्कुल इसी तरह। तो यह एक बड़ी मज़ेदार संख्या थी। तेईस लाख उनचास हज़ार पंद्रह जमा सत्तर लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। संख्या में स्थान के मान का ध्यान रखते हुए और जहाँ ज़रूरी है दो अंकों की संख्या के दूसरे अंक को हासिल में ले जाते हुए हम जान पाए कि इसका उत्तर तिरानवे लाख पैंसठ हज़ार और चौदह है। तो उम्मीद है कि इससे एक बेहतर समझ बनी होगी। चलो मैं एक सवाल करता हूँ ताकि हम हासिल ले जाने को ज़्यादा अच्छी तरह समझ सकें। तो हम एक बड़ी संख्या लेते हैं, एक करोड़ उनसठ लाख निन्यानवे हज़ार एक जमा जमा अड़सठ लाख अट्ठासी हज़ार नौ सौ निन्यानवे। हल करते हैं, देखें कि इसका क्या नतीजा निकलता है। यह भी एक कठिन सवाल दिखाई देता है, लेकिन यदि हम ध्यान से करें तो हमें सही जवाब मिलेगा। अच्छा, तो एक जमा नौ बराबर दस, शून्य को लिखते हैं, एक हासिल ले जाते हैं। एक जमा शून्य जमा नौ बराबर दस, शून्य को लिखते हैं, एक हासिल ले जाते हैं। एक जमा शून्य जमा नौ, यह फिर से दस होता है, शून्य को लिखते हैं, एक हासिल ले जाते हैं। अब एक जमा नौ बराबर दस जमा आठ, दस जमा आठ बराबर है अट्ठारह, आठ लिखते हैं, एक हासिल ले जाते हैं। एक जमा नौ बराबर दस जमा आठ, दस जमा आठ बराबर अट्ठारह, आठ लिखते हैं, एक हासिल ले जाते हैं। एक जमा नौ बराबर दस जमा आठ बराबर अट्ठारह, आठ लिखते हैं, एक हासिल ले जाते हैं। अब हम दस लाख के स्थान पर हैं। दस लाख जमा पचास लाख बराबर साठ लाख जमा साठ लाख बराबर एक सौ बीस लाख, यानी एक करोड़ बीस लाख। हम बीस लाख लिखते हैं और एक हासिल ले जाते हैं, क्योंकि एक करोड़ है वह करोड़ के स्थान पर जाएगा। एक करोड़ जमा एक करोड़ या एक करोड़ और दूसरा एक करोड़ है, इसका मतलब एक जमा एक बराबर दो, और लो सवाल हल हुआ। तो एक करोड़ उनसठ लाख निन्यानवे हजार एक जमा अड़सठ लाख अट्ठासी हजार नौ सौ निन्यानवे बराबर दो करोड़ अट्ठाईस लाख अट्ठासी हजार। आपने देखा कि हमने सात और आठ अंकों की संख्याओं को जोड़ा। आप एक सौ अंक की संख्या भी ऐसे ही जोड़ सकते हैं। आपको एकदम दाहिने सिरे से शुरू करना है, फिर बाईं ओर के हर एक कॉलम के साथ आगे बढ़ना है। जब एक अंक की दो संख्याओं का जोड़ दो अंकों में आए तो दहाई के अंक को आगे हासिल ले जाना है। बस इसी तरह हल करते हुए बाईं तरफ बढ़ना है। यदि आप कोई गलती नहीं करते हैं तो आपको सही जवाब मिलेगा ही।